S.I. भर्ती परिक्षा 2021 पेपर लीग के मामले में गिरफतार हुई मास्टर माइंड जगदीश विश्णुई और केमरादिक्षक राजिश खंडेलवाल दोनों ही बहुत शातिर हैं S.O. जी की पूश्टाश में दोनों ने एक दूसरे को पहचानने से ही इंकार कर दिया वहीं दोनों का सम्बंद J.N. भर्ती पेपर लीग के आरोपी लाइब्रेरियन शिवरतन मोट से भी निकला है जब S.O. जी ने तीनों को एक साथ बिठाया इसके बाद तीनों ने एक दूसरे को जानने की बात कही तीनों से पूश्टाश में सामने आया कि जगदीश विष्णोई ने जैपूर के हसनपुरा में शांती नगरिस्तित रविंद्र बाल भारती सीनर सिकेंडरी स्कूल के केंडरा धिक्षक राजेश खंडेलवाल के जरिये पेपर लीग का जाल बिचाया था जेएन पेपर लीग में गिरफतार हो चुके टीचर राजेंद्र कुमार यादव ने ही जगदीश विष्णोई की मुलाकात राजेश खंडेलवाल से करवाई थी राजेश ने उसके बाद जगदीश विष्णोई गैंग के सदस्य वनपाल यूनिक भामबू उर्फ पंकत चौदरी और लाइब्रेरियन शिवरतन मोट के साथ मिलकर परिक्षा से पहले पेपर लीग करने की प्लानिंग की थी आपको बता दें कि पंकत चौदरी चूरू का रहने वाला है वहीं शिवरतन मोट गंगानगर में रहता है ऐसाई भरती परिक्षा तीन दिन हुई थी जाँच में पता चला कि पहले 13 सितंबर को पेपर लीग करने की प्लानिंग थी लेकिन परिक्षा से कुछ समय पहले ही पेपर आने के कारण लीग नहीं हो सका लेकिन परिक्षा से कुछ समय पहले ही पेपर आने के कारण लीग नहीं हो सका इसके बाद 14 और 15 सितंबर को इन सभी ने मिलकर पेपर लीग कर दिया पेपर लीग के आरोपी गिरफतारी के बाद भी जूट बोल रहे थे एक दूसरे को पहचाने से इंकार कर रहे थे जब सामने बिठाया तो खुली पोल सूत्रो के अनुसार केंद्रा दिक्षक राजिश खंडेलवाल को पेपर लीग कराने के लिए टीचर राजेंद्र कुमार यादव ने ही सेट किया था इसके बाद पेपर लीग के मास्टर माइंड जगदी शुष्णोई केंद्रा दिक्षक राजिश खंडेलवाल यूनिक भांबू और शिवरतन मोट ने ही पेपर लीग की पूरी प्लानिंग की थी ये बाद भी सामने आई प्लानिंग के तहट यूनिक भांबू को सेंटर पर रखना था इसलिए उससे इन्विजिबिलेटर बनाये गया यूनिक को स्कूल के ऑफिस में बने छोटे कमरे में चिपा दिया गया मही चेकिंग के दौरान भांबू की जगा शिवरतन मोट को तैनात कर दिया गया झाल